नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं वीरेंद्र शर्मा हमारे एस चांद के ऑफिशियल YouTube channel में। आज आपके सामने लगातार वीडियो सीरीज़ में टॉपिक नंबर हमारा रहेगा 36, जो कि रहेगा हमारा ट्रायंगल्स पर आधारित। मैं इसमें कंप्लीट आपको ट्रायंगल का बेसिक करा के उसके बाद हम अपनी कवर करेंगे एक्सरसाइज को। तो Naveen Ankganit की एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। तो स्टार्ट करने से पहले आप हमारे एस चांद के ऑफिशियल YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि नोटिफिकेशन आपको साथ-साथ मिलता रहे। तो स्टार्ट करेंगे आज की वीडियो। सबसे पहले इस टॉपिक का आपको पूरा बेसिक देखना है। बेसिक देखने के बाद एक्सरसाइज की तरफ उसके बाद चलेंगे। तो स्टार्ट करेंगे सबसे पहले ट्रायंगल। तीन भुजाओं से घिरी हुई आकृति को ट्रायंगल कहा जाता है। तीन भुजाओं से घिरी हुई आकृति को ट्रायंगल कहा जाता है और त्रिभुज के तीनों कोणों का योग हमेशा 180 डिग्री होता है। तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग हमेशा 180 डिग्री बनता है, 180 डिग्री होता है। तो angle A plus angle B plus angle C is equal to 180। इनका यूज देखिए क्वेश्चन में किया जा सकता है। जैसे कि आपको तीनों एंगल का रेशो दे दिया जाए, जैसे एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी, इन तीनों का रेशो दे, दे दिया जाए 1, 2 और 3। बोला जाए कि एक त्रिभुज के तीनों कोणों का रेशो एक अनुपात दो अनुपात तीन है और हमसे पूछ लिया जाए कि इसमें सबसे बड़ा एंगल बताइए या सबसे छोटा एंगल बताइए। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 होता है, जबकि अगर आप रेशो में देखेंगे तो 6 है। 6 की वैल्यू 180 है, एक हिस्सा आपका 30 के बराबर होगा। अगर एक हिस्सा हमारा 30 के बराबर होता है तो 30 की मल्टीप्लाई करेंगे 30 बनेगा, ये 60 बनेगा और ये 90 बनेगा। तो हम आसानी से पता कर सकते हैं सबसे छोटा एंगल और सबसे बड़ा एंगल। सेकंड पॉइंट आप ध्यान से देखें, अगर त्रिभुज हमारा ABC है, हमारे सामने एक त्रिभुज है ABC, तो हमें ध्यान रखना है सबसे बड़े कोण के सामने वाली भुजा को सबसे बड़ा बोला जाता है और सबसे छोटे एंगल की भुजा के सामने को सबसे छोटी भुजा कहा जाता है। इसके सामने वाली भुजा को आप ए मानेंगे, इसके सामने वाली भुजा को स्मॉल बी और इसके सामने आप सी मानेंगे। तो जो भी एंगल हमारा बड़ा होता है वो एंगल सबसे बड़ा माना जाता है। नेक्स्ट हमें ध्यान रखना है, हमारा सबसे पहला त्रिभुज होता है। हम त्रिभुज हमारे दो प्रकार के बनते हैं, भुजाओं के आधार पर और हमारे कोण के आधार पर। अगर आप कोण के आधार पर देखें, कोण के आधार पर।
कोण के आधार पर, कोण के आधार पर एक होता है हमारा न्यून कोण त्रिभुज, न्यून कोण त्रिभुज। सेकंड होता है हमारा समकोण त्रिभुज और तीसरा हमारा होता है अधिक कोण त्रिभुज। देखिए न्यून कोण त्रिभुज होता है वह त्रिभुज जिसमें तीनों एंगल 90 डिग्री से हमारे छोटे होते हैं, उसको न्यून कोण त्रिभुज कहा जाता है। तीनों कोण अगर 90 डिग्री से छोटे होते हैं। उस त्रिभुज को न्यून कोण त्रिभुज कहा जाता है। सेकंड अगर आप ध्यान से देखें तो हमारा समकोण त्रिभुज होता है। समकोण त्रिभुज होता है हमारा जिसमें एक एंगल 90 डिग्री का हो, वह कोण जिसमें एक एंगल, एक कोण 90 डिग्री का होता है, 90 डिग्री का होता है, उसको हम बोलेंगे समकोण त्रिभुज। एक एंगल हमारा 90 डिग्री का हो, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग हमारा 180 डिग्री होता है, तो उस त्रिभुज को आप समकोण त्रिभुज कहेंगे। तीसरा होता है अधिक कोण त्रिभुज, इसमें एक कोण 90 डिग्री से बड़ा होता है, जिसमें एक एंगल 90 डिग्री से बड़ा होता है, 90 डिग्री से बड़ा होता है। तो हमारे सामने देखिए तीन प्रकार के कोण के आधार पर ट्रायंगल बनते हैं। पहला होता है हमारा न्यून कोण, दूसरा होता है समकोण और तीसरा हमारा होता है अधिक कोण। अब हमें देखना है भुजाओं के आधार पर, भुजा के आधार पर, भुजा के आधार पर सबसे पहले होता है समबाहु त्रिभुज। देखिए समबाहु त्रिभुज होता है जिस त्रिभुज की तीनों भुजाएं आपस में बराबर हों और प्रत्येक एंगल 90 डिग्री का हो, उस त्रिभुज को आप समबाहु त्रिभुज कहेंगे। जैसा कि एक त्रिभुज हमने बना लिया एबीसी, जिसकी तीनों भुजा आपस में बराबर हों, ए बी बराबर बी सी और बी सी बराबर सी ए। वह त्रिभुज जिसकी तीनों भुजा आपस में बराबर हों और प्रत्येक एंगल 90 डिग्री का हो, सॉरी 60 डिग्री का हो, एंगल ए बराबर एंगल बी बराबर एंगल सी, तीनों एंगल हमारे 60 डिग्री के हों और तीनों भुजा बराबर हों, उस त्रिभुज को समकोण त्रिभुज कहा जाता है। अगर इसका एरिया देखना है, सम समबाहु त्रिभुज का हमारा एरिया बनता है अंडर रूट तीन बटे चार इंटू भुजा स्क्वायर।
समबाहु त्रिभुज का एरिया होता है अंडर रूट तीन बटे चार इंटू साइड स्क्वायर। इसकी हाइट का फॉर्मूला होता है हमारा ऊंचाई होता है अंडर रूट तीन बटे दो गुना भुजा। तीसरा हमारा होता है अगर इसके अंतर्वृत्त की त्रिज्या पूछे, अंतर्वृत्त की त्रिज्या, अंतर्वृत्त की त्रिज्या हमारी होती है भुजा अपॉन टू रूट थ्री और इसके परिवृत्त की त्रिज्या होती है भुजा अपॉन रूट थ्री। परिवृत्त की त्रिज्या होती है भुजा अपॉन रूट थ्री। तो समबाहु त्रिभुज के हमारे अहम फॉर्मूले, इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं, ये आपको इनकी नॉलेज होनी चाहिए क्योंकि जब हम एक्सरसाइज की तरफ चलेंगे तो आपको फिर प्रॉब्लम नहीं आएगी। सबसे पहले हम अपना बेसिक स्ट्रॉन्ग करेंगे। इसके बाद होता है समकोण त्रिभुज। जैसा कि हम बता चुके हैं कि वह त्रिभुज जिसमें एक एंगल हमारा 90 डिग्री का हो उस त्रिभुज को समकोण त्रिभुज कहा जाता है। समकोण त्रिभुज में, समकोण त्रिभुज में का एरिया अगर आपको निकालना है तो वन बाई टू बेस गुना हाइट, एक बटा दो आधार गुना भुजा, आधार गुना ऊंचाई। समकोण त्रिभुज का एरिया होता है वन बाई टू बेस गुना हाइट। सेकंड होता है आपका परिमाप। परिमाप हमारा होता है आधार प्लस ऊंचाई और प्लस कर्ण। अगला फॉर्मूला होता है अंतर्वृत्त की त्रिज्या। अंतर्वृत्त की त्रिज्या होती है हमारी त्रिभुज का एरिया बटे त्रिभुज की अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप। अंदर वाले वृत्त की अगर रेडियस निकालनी है तो त्रिभुज का एरिया को आप त्रिभुज की सेमी, सेमी पैरामीटर अर्थात त्रिभुज की अर्ध परिमाप से आपको डिवाइड करना है। इसी तरह परिवृत्त की त्रिज्या, परिवृत्त की त्रिज्या हमारी होती है कर्ण बाई टू। अगला पॉइंट हमें ध्यान रखना है कर्ण बाई टू होता है। नेक्स्ट होता है हमारा विषमबाहु त्रिभुज। विषमबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज होता है वह त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएँ अलग-अलग हों, उस ट्रायंगल को आप विषमबाहु त्रिभुज कहेंगे। इसका एरिया निकालने का हमारा फॉर्मूला होता है under root S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी।
तो विषमबाहु त्रिभुज का अगर हमें एरिया निकालना है तो इसका फॉर्मूला होता है under root S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी, जहां एस बराबर एस बराबर होता है A A plus B plus C by two. तो सेमी पैरामीटर हमारी बनती है A plus B plus C by two. तो स्टार्ट करेंगे हम अपनी आज की एक्सरसाइज। देखिए, दो त्रिभुज हमारे पास हैं और दोनों ही सिमिलर, त्रिभुज ए बी सी और डी ई एफ दोनों समरूप हैं। त्रिभुज ए बी सी का एरिया 100 सेंटीमीटर स्क्वायर है, त्रिभुज डी ई एफ का एरिया उनचास सेंटीमीटर स्क्वायर है। यदि त्रिभुज ए बी सी का शीर्ष लंब 5 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो त्रिभुज डी ई एफ की संगत ऊंचाई हमसे पूछा जा रहा है। देखिए, दो त्रिभुज अगर समरूप है, समान की जगह आप समरूप लिखें, अगर दो ट्रायंगल हमारे समरूप होते हैं तो ध्यान से देखें, त्रिभुज ए बी सी, ए बी सी और त्रिभुज दिया हुआ है डी ई एफ, डी ई एफ। अगर ये दोनों ट्रायंगल समरूप है, समरूप का अर्थ होता है ये वाला एंगल आपका इसके बराबर, पहला ए एंगल डी के बराबर, सेकंड एंगल आपका ई के बराबर और तीसरा एंगल हमारा एफ के बराबर। अगर दो ट्रायंगल हमारे समरूप हैं और ये समरूप का हमारा चिन्ह होता है, यदि दो त्रिभुज हमारे समरूप है तो यहाँ पे भुजाओं का रेशो, भुजाओं में आपस में रेशो बराबर होता है। सबसे पहले आप जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो सारे ध्यान से देखें। तो आप लिख सकते हो ए बी बटे ये वाली भुजा और ये वाली भुजा, A B upon D E बराबर लिख सकते हैं हम बी सी बटे ई एफ और इजिकल टू लिख सकते हो आप सी ए बटे डी एफ। तो ये पॉइंट हमें ध्यान रखने हैं कि भुजाओं का रेशो आपस में समान होता है। अगर दो त्रिभुज समरूप होते हैं तो दोनों की साइड का रेशो हमेशा बराबर होता है। सेकंड हमें ध्यान रखना है, अगला पॉइंट हमें ध्यान रखना है, इनके एरिया का रेशो संगत भुजाओं के स्क्वायर के बराबर होता है। संगत भुजा संगत परिमाप स्क्वायर के बराबर होता है। तो दोनों त्रिभुज का एरिया, त्रिभुज डी ई एफ, त्रिभुज ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी का एरिया अपॉन त्रिभुज डी ई एफ का एरिया बराबर संगत भुजाओं के स्क्वायर के बराबर होता है। तो आप इन्हें लिख सकते हैं ए बी का स्क्वायर अपॉन डी ई का स्क्वायर बराबर बी सी का स्क्वायर अपॉन ई एफ का स्क्वायर बराबर ए सी का स्क्वायर अपॉन डी एफ का स्क्वायर बराबर parameter P one square upon P two square बराबर H one square upon S two square.
तो हमें ये ध्यान रखना है, अगर हमसे एरिया, एरिया पूछा जाए तो एरिया का रेशो संगत भुजाओं के स्क्वायर या परिमाप के स्क्वायर या ऊंचाई के स्क्वायर के बराबर होता है। अब हमारा देखिए पहला क्वेश्चन है, त्रिभुज एबीसी का एरिया दिया गया है और डीईएफ का एरिया, त्रिभुज एबीसी का एरिया अपॉन त्रिभुज डीईएफ का एरिया, त्रिभुज डीईएफ का एरिया, इसमें ऊंचाई पूछी जा रही है तो इनकी हाइट के स्क्वायर के बराबर होता है। इनका H one square upon S two square. शीर्ष लंब को आप हाइट बोल सकते हैं, शीर्ष लंब ऊंचाई को बोला जाता है, इनकी संगत ऊंचाई के स्क्वायर के बराबर होता है। अब दोनों में का एरिया देखेंगे, इसका एरिया 100 दिया हुआ है, इसका एरिया 49 दिया हुआ है, बराबर। पहले वाले की ऊंचाई 5 है, 5 का स्क्वायर, और इसकी ऊंचाई आप x माने। इनका सॉल्यूशन करेंगे आप तो ये बनेगा सौ बटे उनचास बराबर पच्चीस बटे एक्स स्क्वायर। ऊपर से ऊपर हम कैंसिल कर सकते हैं, 25 से 4 बार, तो एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा हमारा, क्रॉस गुना करेंगे तो उनचास बटे चार, तो एक्स बराबर आएगा अंडर रूट उनचास बटे चार। इसका वर्गमूल आएगा 7 और इसका 2, सेवन बाई टू होता है हमारा साढ़े तीन सेंटीमीटर। तो ये पॉइंट हमें ध्यान रखना है कि इनके एरिया का जो रेशो होता है संगत भुजाओं के स्क्वायर के बराबर होता है। नेक्स्ट, त्रिभुज एबीसी के दो कोण, एंगल बी बराबर दिया है 90, ए बी अनुपात बी सी इक्वल टू दो अनुपात एक, sine A plus cot C का मान हमसे पूछा जा रहा है। देखिए ट्रिग्नोमेट्री का यूज हमारा ट्रायंगल में होता है और वो भी राइट एंगल ट्रायंगल में, समकोण त्रिभुज में। हम एक ट्रायंगल बनाते हैं, ट्रायंगल बनाते हैं, ये एंगल बी हो गया, जहां पे 90 डिग्री बोला जाएगा वो आपको एंगल बी मानना है, 90 डिग्री पर भी आपको बी मानना है। ये हमारा हो गया A B C, A B C, हमने एक ट्रायंगल मान लिया ए बी और सी, इसमें ए बी दिया हुआ है आपकी 2 और बी सी दिया हुआ है 1। सबसे पहले हमें ए सी निकालना है पाइथागोरस से, क्योंकि 90 डिग्री के सामने वाली भुजा को आप कर्ण कहते हैं, तो पाइथागोरस प्रमेय से सबसे बड़ी भुजा निकालते हैं। ए सी का वर्ग सबसे बड़ी भुजा का वर्ग शेष दो भुजाओं के स्क्वायर के बराबर होता है, ए बी का वर्ग प्लस बी सी का वर्ग। तो ए बी का वर्ग आप कर सकते हैं 4 और बी सी का वर्ग 1, तो ए सी स्क्वायर बराबर आएगा हमारा 5 और ए सी बराबर आ जाएगा अंडर रूट पाँच। तो सबसे पहले आपको कर्ण निकालना है। कर्ण होता है सबसे बड़ी भुजा का स्क्वायर हमारा होता है शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर। तो ये वाली आपकी साइड आएगी रूट पाँच।
तो जब त्रिभुज की तीनों साइड आप निकाल लें तो पहला दिया गया साइन ए, ए एंगल से। देखिए जिस एंगल से आप देखोगे उसके साथ वाली भुजा आधार बनती है और ये हमारा ऊंचाई बनती है लंब। तो साइन हमारा होता है लाल बटे कक्का से। आप मेरी ट्रिग्नोमेट्री की वीडियो जरूर देखें क्योंकि ये सारे पॉइंट मैंने ट्रिग्नोमेट्री में एक्सप्लेन किए हैं। तो साइन हमारा होता है लंब बटे कर्ण। तो अगर आप यहाँ से देखेंगे तो लंब हमारा एक और कर्ण हमारा रूट पाँच, तो एक बटे रूट पाँच प्लस। अब है कॉट सी, सी वाले एंगल से। अगर आप सी एंगल से देखेंगे तो ये आधार होगा और ये लंब होगा। कॉट होता है हमारा आधार बटे लंब, तो आधार बटे लंब करेंगे, आधार बटे लंब एक बटा दो, इन कैल्शियम लेंगे दो रूट पाँच, ऊपर बचेगा वन और यहाँ बचेगा हमारा ये दो बचेगा, एक से डिवाइड कराओगे दो बचेगा, रूट पाँच से रूट पाँच दो, दो से दो कैंसिल, दो प्लस रूट पाँच। तो इसका हमारा आंसर निकल के आएगा ऑप्शन नंबर बी। तो sine A plus plus cot C की वैल्यू हमारी निकल के आ रही है दो प्लस रूट पाँच अपॉन दो रूट पाँच। नेक्स्ट अगला पॉइंट, त्रिभुज ए बी सी में कोण बी और कोण सी के समद्विभाजक त्रिभुज के अंदर बिंदु ओ पर मिलते हैं। यदि angle B O C equal to one twenty two, पूछा हमसे जा रहा है कि एंगल ए की माप कितनी है। देखिए इसका रिजल्ट हमें डायरेक्ट याद रखना है, बट सबसे पहले मैं आपको सारे पॉइंट यहाँ क्लियर करूंगा। एक त्रिभुज मान लिया हमने, एक हम त्रिभुज मान लेते हैं ए बी सी। ये हमारा ए एंगल है, ये बी और ये सी। हम एक त्रिभुज लेके चलते हैं ए बी सी। इसमें बी और सी का समद्विभाजक, इसमें बी का समद्विभाजक ये वाला एंगल बी बाई टू बनेगा, बाइसेक्ट कर रहा है, और ये वाला हमें मानना है सी बाई टू, और एक दूसरे को बिंदु ओ पर मिलते हैं। चलो ये एंगल हमने थीटा मान लिया। पूछा जा रहा है एंगल ए का मान कितना है, एंगल ए हमसे पूछा जा रहा है। ध्यान से देखें आप, त्रिभुज में, बड़े त्रिभुज में तीनों कोणों का योग angle A plus angle B plus angle C is equal to होता है वन एट्टी। अगर हम बड़े त्रिभुज में देखेंगे तीनों कोणों का योग हमारा वन एट्टी बनता है, angle A plus angle B plus angle C. अगर हम यहाँ से एंगल ए का मान निकालें, एंगल ए बराबर होता है हमारा, ये माइनस हो जाएगा एक सौ अस्सी minus angle B minus angle C by two, बराबर करेंगे एक सौ अस्सी माइनस कॉमन आएगा angle B plus angle C और बाई टू करेंगे। आगे आप सॉल्यूशन करेंगे तो ये आएगा ninety minus ninety minus angle B plus C और बाई टू। अगर इस पूरे को डिवाइड कराएंगे तो एंगल, एंगल हमारा एंगल ए निकल के आएगा ninety minus angle B plus angle C by two. अब छोटे ट्रायंगल में आप देखेंगे theta plus angle B by two, plus angle C by two बराबर 180 होता है, 180 होता है। अब थीटा प्लस एलसीएम आएगा दो, यहाँ से आएगा angle B plus angle C बराबर 180, 180 आएगा। आप इसको जब इस तरफ लेके आएंगे तो angle B plus angle C बराबर होता है 180 माइनस एंगल ए बाई टू बराबर होता है 180 बराबर 180। ये ध्यान से देखें, थीटा प्लस, अब इसका अलग अलग सॉल्यूशन करेंगे, 90 माइनस ए बाई टू बराबर 180 होता है। अगर हमें थीटा का मान निकालना है तो इस तरफ जाके माइनस हो जाएंगे 90 प्लस ए बाई टू। तो ये रिजल्ट हमें याद रखना है। वापस दोबारा देखें, सबसे पहले बड़े त्रिभुज को आप ध्यान से देखेंगे तो त्रिभुज के तीनों एंगल का योग हमारा 180 होता है। Angle A plus angle B plus angle C equal to 180। अगर हमें एंगल ए का मान निकालना है तो उस तरफ जाके माइनस हो जाएगा, angle B minus angle C 90 minus angle B plus angle C by two आप कर सकते हैं। अब इसे ध्यान से देखें आप, छोटे त्रिभुज में theta plus B by two plus C by two बराबर 180 और बी प्लस सी की जगह 180 माइनस ए रख सकते हैं बाई टू बराबर ये, तो थीटा इजकल टू होता 90 प्लस ए बाई टू। अब यही पॉइंट आपको ध्यान से देखना है। इसके जो बाईसेक्ट है बिंदु पे वो ओ पे करते हैं। ट्रायंगल का नाम हमारा ए बी सी है। Angle B O C, angle B O C दिया गया 122 और एंगल ए का मान पूछा जा रहा है। ये हमारा क्वेश्चन है, तो हमें ध्यान देना है। एंगल बी ओ सी बराबर, एंगल बी ओ सी बराबर 90 plus angle A by two. जैसा कि हमने अभी पीछे सिद्ध किया है कि angle B O C is equal to होता है 90 प्लस ए बाई टू, तो 90 प्लस इसका मान हमसे पूछ दिया हुआ है 122 बराबर 90 plus angle A by two. ये इस तरफ आके माइनस हो जाएगा 32 बराबर एंगल ए बाई टू, और एंगल ए का मान अगर हमें निकालना है तो 64 डिग्री हमारा बनेगा। तो इस सवाल का आंसर निकल के आएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। अगर यही पॉइंट हम ध्यान से देखें, हमारा ट्रायंगल ए बी सी है, इन दोनों के बाइसेक्ट किसी पॉइंट पर होते हैं, वो पॉइंट हमने ए मान लिया और ये वाला एंगल हमारा 30 डिग्री है। और इस बार यदि हमसे उल्टा पूछा जाए कि एंगल बी ओ सी का मान कितना है, अगर हमसे एंगल बी ओ सी पूछा जाए तो एंगल बी ओ सी बराबर 90 प्लस ए बाई टू।
तो हम लिख सकते हैं 90 प्लस एंगल ए का मान 30 बटे दो, तो 90 प्लस 15 ये निकल कर आएगा हमारा 105 डिग्री। तो आसानी से हम कवर कर सकते हैं कोई सा भी एंगल हमसे यदि पूछा जाए। एक समकोण त्रिभुज में त्रिभुज का परिकेंद्र कहाँ स्थित होता है? देखिए ये पॉइंट हमें ध्यान रखना है। समकोण त्रिभुज का जो परिकेंद्र होता है वो कर्ण के मध्य बिंदु पर होता है। इसका आंसर लिखेंगे आप मध्य बिंदु, कर्ण के मध्य बिंदु पे क्यों होता है एक बार आप ध्यान से देखें। अगर हम कोई ट्रायंगल मानते हैं केंद्र मानकर, हमने एक त्रिभुज बनाया, अब इसका जो केंद्र होता है, बाहर वाले सर्किल का जो केंद्र होता है वो कर्ण के मध्य बिंदु पर होता है, और वह बिंदु जिससे तीनों शीर्ष बराबर दूरी पर हो, तो इस बिंदु को परिकेंद्र कहा जाता है। तो समकोण त्रिभुज का परिकेंद्र हमें ध्यान रखना है, ओनली याद रखना है, कर्ण के मध्य बिंदु पर होता है। तो इस सवाल का आंसर आएगा हमारा कर्ण के मध्य बिंदु पर। अब हमें दो तीन बात और ध्यान रखनी है। अधिक कोण त्रिभुज का परिकेंद्र, अधिक कोण त्रिभुज का परिकेंद्र त्रिभुज के बाहर होता है। अधिक कोण त्रिभुज का परिकेंद्र ट्रायंगल के बाहर होता है, जबकि न्यून कोण त्रिभुज का परिकेंद्र, न्यून कोण त्रिभुज का परिकेंद्र त्रिभुज के अंदर होता है। तो हम सभी को ये पॉइंट ध्यान रखने हैं। अधिक कोण त्रिभुज का परिकेंद्र त्रिभुज के बाहर होता है, जबकि न्यून कोण त्रिभुज का परिकेंद्र ट्रायंगल के अंदर होता है, और राइट एंगल ट्रायंगल का परिकेंद्र कर्ण के मध्य बिंदु पर होता है। नेक्स्ट, चलो अगला क्वेश्चन लिख दिया गया है। यदि किसी त्रिभुज के दो कोण 21 और 38 हैं तो ये त्रिभुज कौन सा होगा? अगर किसी त्रिभुज के दो एंगल हमें दिए गए 21 और 38, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, जैसा कि कोई त्रिभुज है, इसके दो एंगल आपको दिए गए 21, अगला 38, तीसरा आप x मान लें, तो त्रिभुज के तीनों एंगल का योग हमेशा 180 डिग्री होता है। अब इन दोनों को जोड़ेंगे तो उनसठ प्लस एक्स बराबर 180। अगर हमें x का मान निकालना है तो 180 माइनस उनसठ, तो ये आएगा 121। तो किसी त्रिभुज के दो एंगल आपको दिए गए 21 और 38, और पूछा जा रहा है त्रिभुज कौन सा है। अगर इस त्रिभुज के देखिए एक कोण अगर 90 डिग्री का है, अब हमें भुजाओं के आधार पर पूछा जा रहा है। देखिए एक एंगल अगर 121 डिग्री है, दो एंगल आपको दिए गए 21 और 38, 21 और 38। तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि अगर एक कोण हमारा 90 डिग्री से बड़ा होगा तो इस त्रिभुज को आप अधिक कोण त्रिभुज कहेंगे। अगर हमारे तीनों एंगल बराबर बराबर आ जाएं तो उस त्रिभुज को आप समबाहु त्रिभुज कहेंगे। यदि दो एंगल हमारे बराबर आ जाएं और तीसरा एंगल आपका अलग आ जाए तो उसको आप उसको आप बोलेंगे समद्विबाहु त्रिभुज। अगर एक एंगल 90 डिग्री का आ जाए तो उसको बोला जाता है समबाहु त्रिभुज। तो इसमें अगर हम तीनों एंगल देखें और तीनों एंगल में से एक एंगल 90 डिग्री से बड़ा है तो इसको अधिक कोण त्रिभुज कहेंगे। नेक्स्ट, एक त्रिभुज के कोण बी और सी के आंतरिक समद्विभाजक के बीच का एंगल 120 है, पूछा जा रहा है एंगल ए कितना है। जैसा कि मैंने आपको अभी एक या दो क्वेश्चन पहले कराए हैं, इस पॉइंट को दोबारा ध्यान से देखें। कोई त्रिभुज हमारे पास है और त्रिभुज का नाम है एबीसी, ट्रायंगल का नाम हमारा एबीसी है। अब इसके आंतरिक समद्विभाजक, आंतरिक समद्विभाजक दिए गए हैं, माना ये बिंदु ओ पे कट करते हैं और इनके बीच का एंगल दिया गया है 180 20। पूछा जा रहा है एंगल ए कितना है। इसका अर्थ ये हुआ एंगल बी ओ सी दिया हुआ और एंगल ए आपसे पूछा जा रहा है। तो जैसा कि हम पढ़ चुके हैं एंगल बी ओ सी बराबर होता है 90 plus angle A by two. अब एंगल बी ओ सी का मान है 120 is equal to 90 plus कोण ए बाई टू। ये इस तरफ आके माइनस हो जाएगा 30 बराबर एंगल ए बाई टू। और अगर एंगल ए निकालना है तो 30 का डबल हो जाएगा 60। तो इस सवाल का हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दिया गया है, एक समद्विबाहु त्रिभुज की परिमाप 32 सेंटीमीटर है और प्रत्येक समान भुजा आधार का पाँच बटे छः है। पूछा जा रहा है त्रिभुज का एरिया कितना है। ध्यान से देखें, एक समद्विबाहु त्रिभुज हमारे पास है, उस समद्विबाहु त्रिभुज की परिमाप, देखिए परिमाप होती है तीनों भुजाओं का योग। अब इसमें एक समान भुजा, समान भुजा ये पाँच पाँच, आधार का पाँच बटे छः है, ये छः है। अगर आपको तीनों भुजा एग्जैक्ट निकालनी है तो परिमाप, परिमाप होता है तीनों भुजाओं का योग। अगर हम इन तीनों भुजाओं को जोड़ें, पहला, दूसरा और तीसरा, तीनों भुजाओं में दो बराबर भुजा हमारी पाँच पाँच है, तीसरी छः है, तीनों भुजाओं का योग हमारा सोलह बनेगा, क्वेश्चन में बत्तीस है। अब एक हिस्सा हमारा दो के बराबर है, दो की मल्टीप्लाई करेंगे, ये भी दस, ये दस और ये बारह। परिमाप होता है हमारा तीनों भुजाओं का योग। तीनों भुजाओं का योग अगर हम करेंगे तो सोलह, सोलह की वैल्यू बत्तीस, एक की वैल्यू दो, दो से मल्टीप्लाई करेंगे, हमारे पास तीनों साइड आ चुकी हैं, यानी एक भुजा दस, दूसरी भी दस और तीसरी भुजा हमारी आ चुकी है बारह। अब क्वेश्चन में इसका एरिया पूछा जा रहा है, अब हम एरिया निकाल सकते हैं।
एक भुजा इसकी 10 है, ये भी 10 है और ये पूरी 12 है। समद्विबाहु त्रिभुज में हमें ध्यान रखना है इसकी जो हाइट होती है, हाइट अर्थात लंब, इसको दो बराबर पार्ट्स में आधार को बांटता है। इसका अगर पूरा आधार 12 है तो आधा बनेगा 6, ये भी 6। अब हाइट 90 डिग्री पर होती है। अगर इस त्रिभुज को आप ध्यान से देखें तो इसमें हम हाइट आसानी से पाइथागोरस प्रमेय लगा के निकाल सकते हैं। तो पाइथागोरस प्रमेय होती है, इसको हम एक्स मान लेते हैं। दोनों भुजाओं के वर्गों का योग सबसे बड़ी भुजा के वर्ग के बराबर होता है। तो अगर एक्स स्क्वायर का मान निकालेंगे तो 100 में से 36 64, तो एक्स बराबर आएगा 8। तो इसका अर्थ ये हुआ कि इस समद्विबाहु त्रिभुज की हाइट है हाइट। किसी भी त्रिभुज का अगर एरिया निकालना है तो सबसे पहले हमें कोशिश करनी है उसकी ऊंचाई निकालना। अब इसका एरिया पूछा जा रहा है, इसका एरिया होता है 1/2 आधार गुना ऊंचाई। पूरा आधार हमारा 12 है और पूरी हाइट इसकी 8। 2 से डिवाइड कराएंगे 4 बार तो 12 चौक 48। तो इस त्रिभुज का एरिया हमारा बनेगा 48। अगर आधार ऊंचाई आपके पास है तो कोई भी ट्रायंगल अगर हमारे पास हो तो 1/2 बेस गुना हाइट। नेक्स्ट, दो त्रिभुज ए बी सी और पी क्यू आर सर्वांगसम है। त्रिभुज ए बी सी का एरिया दिया गया है 60 और त्रिभुज पी क्यू आर का एरिया हमसे पूछा जा रहा है। देखिए अगर दो त्रिभुज हमारे सर्वांगसम है, सर्वांगसम होता है सर्व अंग समान। जब सर्व अंग समान है तो दोनों त्रिभुज के एरिया आपस में बराबर होंगे। सर्वांगसम होता है जब एक त्रिभुज एग्जैक्ट दूसरे त्रिभुज के बराबर हो, जैसा कि एक कॉइन के ऊपर आप दूसरा कॉइन रख दें सेम उसी साइज का, यानी एक फिगर को जब दूसरी फिगर पूरी तरीके से ढक ले तो उसको सर्वांगसम कहा जाता है। अगर दो त्रिभुज हमारे सर्वांगसम है तो इस त्रिभुज का एरिया अगर 60 है तो दूसरे ट्रायंगल का एरिया भी हमारा एग्जैक्ट 60 ही होगा। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, एक त्रिभुज में यदि लंब केंद्र, परिकेंद्र, अंत केंद्र, केंद्रक संपाती होते हैं तो वो त्रिभुज कौन सा होता है। देखिए जिस त्रिभुज में सारे केंद्र अगर संपाती हैं तो ये पॉइंट भी हमें ध्यान रखना है, वो ट्रायंगल हमारा समबाहु त्रिभुज होता है। तो ये ओनली समबाहु त्रिभुज में ही ऐसा होता है जिसमें लंब केंद्र, परिकेंद्र, अंत केंद्र सब कुछ एक ही भुजा पर आते हैं। जब सारे एक ही भुजा पे आते हैं तो उसको आप समबाहु त्रिभुज कहेंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट त्रिभुज एबीसी और त्रिभुज पीक्यूआर समरूप है। यदि एबी की लंबाई 16 है, संगत भुजा पीक्यू की लंबाई 9 है और त्रिभुज एबीसी का एरिया 1024 है तो त्रिभुज पीक्यूआर का एरिया हमसे पूछा जा रहा है। जैसा कि मैंने आज स्टार्टिंग में भी आपको बताया है कि अगर दो त्रिभुज समरूप होते हैं तो दोनों त्रिभुज का एरिया संगत भुजा या संगत ऊंचाई या संगत परिमाप इनके स्क्वायर के बराबर होता है। हम लिखेंगे इसे त्रिभुज एबीसी का एरिया त्रिभुज एबीसी का एरिया अपॉन त्रिभुज पी क्यू आर का एरिया बराबर इनकी संगत भुजा, संगत भुजा ए बी है, ए बी का स्क्वायर और इसकी पी क्यू के स्क्वायर के बराबर होता है। तो दोनों त्रिभुज के एरिया का रेशो संगत भुजाओं के स्क्वायर के बराबर होता है। अब इसमें ध्यान से देखें आप, त्रिभुज एबीसी का एरिया दिया गया 1024, दूसरे त्रिभुज का एरिया हम एक्स मान लेते हैं। पहले वाले की भुजा दी गई है 16, 16 का स्क्वायर 256 और इसकी भुजा दी गई है 9, 9 का स्क्वायर होता है 81। ऊपर से कैंसिल करेंगे 4 बार, क्रॉस गुना करेंगे x बराबर 324। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन नंबर सी। तो दो त्रिभुज के अगर समरूप है उनका एरिया का जो रेशो होता है संगत भुजाओं के स्क्वायर या ऊंचाई के स्क्वायर या परिमाप के स्क्वायर के बराबर होता है। नेक्स्ट, किसी त्रिभुज के तीन कोनों का रेशो दिया गया है 2 3 7। पूछा जा रहा है इसमें सबसे बड़े एंगल की माप कितनी है। सबसे बड़ा एंगल, कोई भी त्रिभुज हो, किसी भी त्रिभुज के तीनों कोनों का योग हमेशा 180 डिग्री होता है। तो एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी तीनों का रेशो दिया गया है 2 3 7। त्रिभुज के तीनों कोनों का योग हमेशा 180 डिग्री होता है, जबकि अगर आप क्वेश्चन में देखेंगे तो 12, 12 हिस्से 180 के बराबर है, एक हिस्सा हमारा 15 के बराबर होगा। अगर एक हिस्सा हमारा 15 के बराबर है तो ये बनेगा 30, ये बनेगा 90 और ये बनेगा 105। पूछा जा रहा है सबसे बड़ा एंगल बताएं 105, सबसे छोटा एंगल अगर हमसे पूछा जाए तो आंसर 30 लगेगा। नेक्स्ट, किसी त्रिभुज एबीसी में जैसा ही नाम आए त्रिभुज, तो त्रिभुज के तीनों कोनों का योग हमेशा 180 डिग्री होता है। दो एंगल ए बराबर तीन एंगल बी बराबर चार एंगल सी। पूछा जा रहा है ए अनुपात बी अनुपात सी बताएं। देखें ए एंगल का डबल, बी एंगल का तिगुना और सी एंगल का चार गुना आपस में बराबर हैं। अगर तीनों एंगल आपस में बराबर हैं तो इनको आप किसी एक नंबर की वैल्यू मान बराबर मान सकते हैं। अगर हम ऐसा कोई नंबर माने जिसको दो भी डिवाइड कर दे, तीन भी कर दे, चार भी कर दे, तो वो नंबर है बारह। तो हम ऐसा कोई नंबर चुनेंगे जिसको तीनों नंबर डिवाइड करें बारह बारह। अब देखिए एंगल ए का अगर मान चाहिए, एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी। एंगल ए का मान आएगा छः, एंगल बी का मान आएगा चार, एंगल सी का मान आएगा तीन। अगर मैं इन सभी को बारह के बराबर रख दूं, अगर हम इन तीनों को बराबर के बराबर रखें तो ए दो एंगल ए बराबर बारह, एंगल ए आएगा छः, तीन एंगल बी बराबर बारह तो एंगल बी आएगा चार, चार एंगल सी बराबर बारह तो एंगल आएगा आपका तीन। तो बराबर में आप ऐसा कोई नंबर चुने जिसको ये तीनों ही नंबर डिवाइड कराएं, तो वो नंबर आ चुके हमारे छः चार तीन। तो हमने तीनों नंबर का रेशियो यहाँ निकाल लिया। टोटल आप अनुपात हटाएंगे एक्स लगा सकते हैं।
तो तीनों का योग करेंगे हम, तीनों का योग करेंगे दो एंगल छः छः चार और तीन। देखिए तीनों त्रिभुज त्रिभुज के तीनों कोनों का योग 180 होता है, बट आपसे ओनली रेशियो निकलवा रहा है। अगर ओनली रेशियो निकलवा रहा है तो आप छोड़ दीजिए छः चार तीन। तो इस सवाल का आंसर आएगा छः अनुपात चार अनुपात तीन। अगर डिवाइड कराने को बोले तो त्रिभुज के तीनों कोनों का योग 180 होता है, 180 से आपको डिवाइड करना है। जैसा कि हम एक क्वेश्चन और देखें, एंगल ए बराबर एंगल टू बी बराबर एंगल थ्री सी, तो बराबर में एलसीएम लेंगे छः, छः से इन सभी को बराबर मान लें छः के। एंगल ए आएगा छः, एंगल बी आएगा तीन और एंगल सी आएगा दो। नेक्स्ट देखें ध्यान से, त्रिभुज एबीसी हमें बताया जा रहा है। त्रिभुज एबीसी में दो ए बराबर तीन बी, चार बी बराबर पाँच सी, पूछा जा रहा है एंगल ए अनुपात बी अनुपात सी बताएं। देखिए बराबर में मान उल्टे होते हैं। सबसे पहले अगर हम ए बी का रेशो लेंगे तो यहाँ से तीन दो आएगा। सेम इसी तरह अगर हम बी सी का रेशो लें तो पाँच चार आएगा। तो सबसे पहले एक रेशो तैयार करेंगे ए बी, उसके बाद तैयार करेंगे बी सी। अब हमें तैयार करना ए बी सी। अब इन दोनों में ध्यान से अगर आप ध्यान से देखें तो एक एंगल आपका कॉमन है, वो भी एंगल बी है। तो एक ही क्वेश्चन में एक ही एंगल आपका बराबर होना चाहिए। सबसे पहले इसको बराबर करें, पाँच और दो बराबर करेंगे, इसमें पाँच की गुना कर लें, इसमें दो की गुना कर लें, दस आठ। अब एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी। एंगल ए का मान है पंद्रह, एंगल बी आ चुका है दस और ये आ चुका है आठ। तो आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, दो समरूप त्रिभुज के एरिया 81 और 225 है, इनकी संगत ऊंचाई का अनुपात बताएं। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि इनका एरिया का जो रेशो होता है इनकी संगत ऊंचाई के स्क्वायर के बराबर होता है। तो हम लिख सकते हैं पहले त्रिभुज का क्षेत्रफल अपॉन दूसरे त्रिभुज का क्षेत्रफल, दोनों की संगत ऊंचाई H one square upon S two square के बराबर होता है। तो इनका एरिया दिया गया है, पहले का एरिया है 25, इसका 225 और इसमें हमें पता करना H one square upon S two square. अगर हम अंडर रूट हटाएंगे तो दूसरी तरफ वर्ग हटाएंगे तो अंडर रूट जाएगा, H one upon S two, H one upon S two बराबर अंडर रूट पच्चीस बटे दो सौ पच्चीस। पच्चीस का वर्गमूल होता है हमारा पाँच, इक्यासी, इक्यासी बटे दो सौ पच्चीस, आप इसको इक्यासी करें, इक्यासी बटे दो सौ पच्चीस।
तो H one upon H two बराबर आएगा नौ बटे पंद्रह, और नौ बटे पंद्रह जब आप कैंसिल करेंगे तीन से तीन बार और तीन से पाँच बार, तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा बनेगा तीन अनुपात पाँच। किसी त्रिभुज में दो भुजाओं का योग सदैव होता है। किसी त्रिभुज में दो भुजाओं का योग सदैव तीसरी भुजा से बड़ा होता है। ध्यान से देखें, अगर हम कोई त्रिभुज लेते हैं ए बी सी, तो हमें देखिए कुछ नियम याद रखने हैं। दो भुजाओं का योग हमेशा तीसरी भुजा से अधिक होना चाहिए। तो A B plus B C, भुजा A B plus B C, दोनों भुजाओं का योग ग्रेटर देन होना चाहिए ए सी से। सेम इसी तरह B C plus C A greater होना चाहिए ए बी से। इसी तरह A B B C C A plus A B greater होना चाहिए बी से। तो ये हमें ध्यान रखना और एक डिफरेंस वाला नियम और ध्यान रखना है कि दो संख्याओं का अंतर हमेशा तीसरी भुजा के अंतर से ग्रेटर होना चाहिए। ध्यान से देखें, छोटा होना चाहिए A B minus B C, तो ये लेस देन होना चाहिए दो ए सी से। तो यही फॉर्मूला हमें ध्यान रखने है कि दो भुजाओं का योग हमेशा तीसरी भुजा से बड़ा होना चाहिए, जबकि अंतर हमेशा तीसरी भुजा से छोटा होना चाहिए। एक त्रिभुज का प्रत्येक कोण शेष दो कोणों के योग से छोटा है। एक एंगल हमेशा दो कोणों के योग से छोटा है, तो उस त्रिभुज को हमें ध्यान रखना है। मैं जैसा कि मैंने आपको बताया था, वो त्रिभुज होता है हमारा न्यून कोण त्रिभुज, तो इसको बोला जाएगा न्यून कोण त्रिभुज। प्रत्येक कोण शेष दो कोणों के योग से कम है। अगर हम न्यून कोण के एग्जाम्पल देखें, जैसे एक मान लेते हैं तीस, एक मान लेते हैं पचास, अस्सी, दो कोणों का योग, प्रत्येक कोण दो कोणों के योग से कम है अस्सी। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग हमेशा 180 डिग्री होता है। अगर एक एंगल हम मान लेते हैं पचास, चलो एक मान लेते हैं हम साठ, और एक मान लेते हैं हम यहाँ पे 110, 70, तो दो त्रिभुज का प्रत्येक कोण शेष दो कोणों के योग से कम है। तो 50 देखिए इन दोनों के योग से कम है, 60 इन दोनों के योग से कम है और 70 इन दोनों के योग से कम है। अगर बोला जाए कि त्रिभुज का एक कोण शेष दो कोण के योग के बराबर है तो उसको कहा जाता है समकोण त्रिभुज। अगर बोला जाए एक कोण शेष दो कोणों के योग से अधिक है तो उसको बोला जाएगा अधिक कोण त्रिभुज। तो इस इस क्वेश्चन का आंसर हमारा आएगा न्यून कोण त्रिभुज। नेक्स्ट, किसी त्रिभुज का एक कोण शेष दो कोणों के योग के बराबर है। जैसा कि मैंने अभी आपको पीछे बताया, अगर एक कोण शेष दो कोणों के योग के बराबर है तो एक ही कंडीशन बन सकती है। जैसे नब्बे है, या तो पैंतालीस पैंतालीस मान लो।
या नब्बे तीस साठ मान लो। तो एक एंगल अगर शेष दो कोणों के योग के बराबर है तो इसको आप बोलेंगे राइट एंगल ट्रायंगल अर्थात समकोण त्रिभुज। तो इस सवाल का आंसर आएगा हमारा समकोण त्रिभुज। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। आप किसी त्रिभुज का एक कोण शेष दो कोणों के योग से बड़ा है, अगर एक एंगल शेष दो कोणों के योग से बड़ा है तो उस त्रिभुज को कहा जाता है अधिक कोण त्रिभुज। क्योंकि अधिक कोण त्रिभुज में एक एंगल 90 डिग्री से बड़ा होता है। तो आपको मैंने तीन कंडीशन अच्छी तरह कराई है। अगर तीनों एंगल 90 डिग्री से छोटे हैं तो उसको न्यून कोण त्रिभुज कहा जाता है और उसमें दो एंगल का योग हमेशा तीसरे से बड़ा होता है। सेकंड हमारी कंडीशन थी अगर एक एंगल शेष दो कोणों के योग के बराबर है तो उसको राइट एंगल ट्रायंगल कहते हैं। अगर एक एंगल शेष दो कोणों के योग से बड़ा है तो उसको अधिक कोण त्रिभुज कहेंगे, जैसा कि इसमें ऑप्शन नंबर सी बनेगा। तो आज की वीडियो को हम इसी क्वेश्चन के साथ समाप्त करते हैं। इस क्वेश्चन में मैंने हर टाइप का क्वेश्चन आपके लिए कवर कराया है, भुजाओं के आधार पे और आपका कोण के आधार पे। ट्रायंगल आपके दो प्रकार के बनाए जा सकते हैं। तो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें, हमारे एस चांद के ऑफिशियल YouTube channel के साथ जुड़ने के लिए हमारी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने से जैसे ही वीडियो अपलोड होगी तुरंत आप सभी के पास नोटिफिकेशन मिलेगा। तो हमारे साथ जुड़े रहें। Thank you.